मैं विकास आपका स्वागत करता हूं। मैं प्रकाश के परावर्तन का तीसरा लेक्चर आप लोगों के लिए लेकर आया हूं, जिसमें हम लोग कुछ परिभाषाएं देखेंगे। पहला है पारदर्शी वस्तु किसे कहते हैं या पारदर्शी पदार्थ किसे कहते हैं। तो जिन वस्तुओं से प्रकाश आसानी से पार हो जाता है, जिन वस्तुओं से प्रकाश आसानी से आर पार हो जाता है, उसे हम पारदर्शी पदार्थ कहते हैं। जैसे पानी, हवा, कांच। ये तीन वस्तुएं ऐसी हैं जिनसे प्रकाश आसानी से पार हो जाती है। दूसरा है अपारदर्शी वस्तु किसे कहते हैं या अपारदर्शी पदार्थ किसे कहते हैं। जिन वस्तुओं से प्रकाश आर पार होता ही नहीं है या जो वस्तुएं अपने से प्रकाश को जाने ही नहीं देते हैं, उन्हें हम अपारदर्शी वस्तु कहते हैं। जैसे पुस्तक, ईंट, पत्थर इत्यादि। पारभासी वस्तुएं, जो वस्तुएं अपने से आंशिक रूप से प्रकाश को जाने देते हैं। आंशिक रूप कहने का मतलब है कि आधा जाने देते हैं और आधा जाने नहीं देते हैं, वैसे पदार्थों को हम पारभासी पदार्थ कहते हैं। जैसे तेल लगा हुआ कागज, घिसा हुआ कांच। प्रदीप्त वस्तुएं, जो वस्तुएं प्रकाश उत्सर्जित करते हैं उन्हें हम प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं। जैसे जलता हुआ बल्ब, जलती हुई टॉर्च, जलता हुआ लालटेन। अप्रदीप्त वस्तुएं, जो वस्तुएं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती हैं उन्हें हम अप्रदीप्त वस्तु कहते हैं। जैसे पुस्तक, पेन, कॉपी, कलम इत्यादि। प्रकीर्णन क्या है? हाँ, आपको ये प्रकीर्णन जो है अच्छा टॉपिक है। प्रकीर्णन है क्या? प्रकीर्णन को इंग्लिश में हम स्कैटरिंग कहते हैं। प्रकीर्णन, प्रकाश जब किसी वस्तु पर पड़ता है तो उन पर पड़ने वाली प्रकाश की कुछ ऊर्जा को पहले अवशोषित करता है, फिर उसके बाद चारों तरफ उसे फैला देता है। इसी क्रिया को हम प्रकीर्णन कहते हैं। प्रकाश जब किसी वस्तु पर पड़ता है तो उन पर पड़ने वाली प्रकाश की कुछ ऊर्जा को पहले वो अवशोषण करता है, फिर उसके बाद उसे चारों तरफ फैला देता है। इसी क्रिया को हम प्रकीर्णन कहते हैं। जैसे यदि आप छत पर जाकर कोई बर्तन रख दें तो वो बर्तन तुरंत गर्म नहीं होता। क्यों? क्योंकि सूर्य से आने वाली प्रकाश की ऊर्जा को पहले वो कुछ ग्रहण करता है, उसके बाद फिर आप उसके आसपास भी जाके हाथ रखिएगा तो थोड़ा सा गर्म महसूस होगा, अर्थात वो प्रकाश की किरणों को उसके बाद फैलाता है। इसी क्रिया को हम प्रकीर्णन कहते हैं। आइए एक बार हम आपको रिवीजन करवा देते हैं। पारदर्शी, जिन वस्तुओं से प्रकाश आसानी से आर पार हो जाते हैं उन्हें हम पारदर्शी कहते हैं, जैसे पानी, हवा, कांच। अपारदर्शी, जिन वस्तुओं से प्रकाश आर पार होता ही नहीं है उन्हें हम अपारदर्शी कहते हैं, जैसे पुस्तक, ईंट, पत्थर। पारभासी, जो वस्तुएं अपने से आंशिक रूप से ही प्रकाश को जाने देते हैं उन्हें हम पारभासी कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए तेल लगा हुआ कागज, घिसा हुआ कांच। प्रदीप्त वस्तुएं, जो वस्तुएं प्रकाश उत्सर्जित करती हैं उन्हें हम प्रदीप्त वस्तुएं कहते हैं, जलता हुआ बल्ब, जलता हुआ माचिस इत्यादि। अप्रदीप्त वस्तुएं, जो वस्तुएं प्रकाश उत्सर्जित नहीं करते हैं उन्हें हम अप्रदीप्त वस्तु कहते हैं, जैसे कलम, कॉपी इत्यादि। प्रकीर्णन, जब प्रकाश किसी वस्तु पर पड़ता है तो वह वस्तु पहले प्रकाश की कुछ ऊर्जा को, एनर्जी को अवशोषण करता है, फिर उसके बाद चारों तरफ फैला देता है। इसी क्रिया को हम प्रकीर्णन कहते हैं। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय।